नमस्ते, आप सबका welcome है SimranKiRasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कश्मीर का बहुत ही बढ़िया सा रेसिपी। अब देखिए हमारे इधर ना हम काढ़ा बनाते हैं जब हमें सर्दी ज़ुकाम होता है, हम सर्दियों में पीते हैं हर सुबह। तो ये जो कश्मीर में है ना ये Konge kahwa बनता है। मैं माफ़ी चाहती हूँ अगर मेरा ये जो मैंने Konge kahwa बोला है उसका प्रोनाउंसिएशन थोड़ा अगर गलत हो रहा हो तो, तो आप अगर कश्मीर से तो ज़रूर बताइएगा। ये kahwa बहुत ही बढ़िया होता है हमारी सेहत के लिए। सर्दी ज़ुकाम है, खांसी है तो आप ये लीजिए, बहुत बढ़िया है। उसके लिए आपको क्या करना है, गैस को ऑन कर ले, एक कढ़ाई रखते हैं या फिर पैन भी रख सकते हैं। इसके अंदर हम डालेंगे पानी। जितने कप आपको ये बनाना है ना उतना पानी डाल दें। तीन से चार छोटी वाली हरी इलायची, दो से तीन टुकड़े दालचीनी के, और इसके अंदर आपको डाल देना है केसर और चीनी। थोड़ी सी चीनी डालनी है, फिर ज़रूरत के अनुसार भी आप चीनी डाल सकते हैं। अब इसे आपको पकाना है। ये जो Konge kahwa है ना काफ़ी आसानी से बन जाता है और ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। पीने में भी आपको ऐसा नहीं लगेगा काढ़े की तरह कड़वा, और सर्दियों में पीना इसे काफ़ी अच्छा माना जाता है। तब घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे तकरीबन ना आपको बहुत ही अच्छे से पकाना है। तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए पकाएगा या पाँच से छः मिनट के लिए। जितना आप इसे अच्छे से पकाएंगे ना, आप देखिए केसर ने भी अपना रंग छोड़ना शुरू कर दिया है। तो बस लगातार चलाते जाए ताकि ये जो इलायची दालचीनी ये सब डाली है ना अंदर तक उसका स्वाद जाए। लगभग पाँच से छः मिनट हो गए तो गैस को बंद कर ले और इसे आपको गरम गरम ही पीना है ताकि आपका जो सर्दी ज़ुकाम खांसी है ना वो हट जाए। और ऐसा नहीं है सर्दियों में आप इसे कभी भी लीजिए, काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे कप में निकाल लिया है, तो तैयार है। गर्मा गर्म इसे पीजिए और बच्चे बड़े इसे सभी ले सकते हैं। तो ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।